EPA's 95 Pension Scheme में बड़ा बदलाव, लाखो कर्मचारियों को मिलेगा फाइदा, जानिए अपदेट जिसमें की 6 महीने से कम सेवा वाले सदस्यों को भी निकासी लाब प्राप्त हो सकता है। इस बड़े बदलाव में हर वर्ष 7 लाख से अधिक सदस्य को फाइदा मिलेगा। EPA's 95 Pension Scheme में बड़ा बदलाव, लाखो कर्मचारियों को मिलेगा फाइदा, जानिए अपदेट। भारत सरकार ने कर्मचारी Pension योजना 1995 में एक महत्वपूर्ण संशोधन किया है, जो की 28 जून 2024 से प्रभावित हो गया है, इस संशोधन का मुख्य लक्ष उन कर्मचारियों को भी निकासी का लाब प्रदान करना है, जिन कर्मचारियों ने 6 महीने से भी काम अंच्टाई स सेवा की है, इस संशोधन से हर साल 7 लाग से अधिक कर्मचारियों को फायदा मिलेगा, तो चलिए आप सभी को EPS 95 पेंशन स्कीम में बड़े बदलाव से संबंधित और अधिक जानकारी बताते हैं, EPS 95 पेंशन स्कीम 6 महीने से कम सेवा वालों के लिए लाब, जैसा कि आप सभी जानते हैं, अब तक 6 महीने से कम सेवा करने वाले सदस्य निकासी लाब के पात्र नहीं थे, जिससे कि कई कर्मचारियों के दावे खारिश हो जाते थे, और उन सभी कर्मचारियों को कोई लाब नहीं मिलता था, इस नए बड़े बदलाव के बाद 6 महीने से कम सेवा करने वाले कर्मचारी भी निकासी का लाब प्राप्ट कर सकते हैं, जिसके कारण उनकी वित्तिय स्थिती में सुधार होगा. Employee Pension Scheme Table D में संशोधन सरकार ने Table D में भी बड़ा बदलाव किया है, जिसके कारण अब सेवा के प्रत्यक पूरे महीने को ध्यान में रखकर निकासी लाब की गणना की जाएगी. पहले अंश्दाई सेवा के छे महीने और उससे अधिक का समय पूरा करने के बाद ही सदस्य निकासी लाब के पात्र होते थे. लेकिन अब वर्तमान में सेवा के प्रत्यक महीने के लिए निकासी की गणना की जाएगी, जिसके कारण सदस्यों को अधिक लाब मिलेगा. मान लीजिये कि पहले दो वर्ष और पांच महीने की सेवा के लिए 29,850 रुपए का निकासी लाब मिलता था. जबकि अब बदलाव के बाद टेबल डी के अनुसार 36,000 रुपए निकलने का लाब मिलता है. EPS 95 पेंशन स्कीम वित्तिय वर्ष 23 से 24 के आंकडे. वित्तिय वर्ष 2023 से 24 में 30 लाख से अधिक निकासी लाब के दावों का निप्तारा किया गया. इस दोरान 6 महीने से कम समय की सेवा के के कारण 7 लाख दावों को खारिज किया गया था. इस नए बदलाव के तहट ऐसे सभी करमचारी जो 14 जून 2024 तक 58 वर्ष की आयू प्राप्ट नहीं कर पाए हैं. वे सभी करमचारी निकासी का लाब प्राप्ट कर सकते हैं. Employee Pension Scheme सरकार का लक्ष्य इस बड़े बदलाव का मुख्य लक्ष करमचारियों को उनके योगदान का उचित लाब देना है, जिसके कारण करमचारियों की शिकायत को दूर किया जा सके. सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि निकासी लाब की राशी सेवा के पूरे महीने और उसे वेतन पर आधारित होगी जिस पर अंच्छदान प्राप्ट हुआ था. करमचारी पेंशन योजना में किये गए यह बड़े बदलाव लाखो करमचारियों के लिए एक बड़ी खुश्खबरी लेकर आया है. यह कदम न केवल उनके भित्ती सुरक्षा को सुनिश्चित करता है बलकि उन्हें उनके योगदान का सही लाब दिलाने में भी मदद करता है. करमचारी पेंशन योजना, EPS 95 न्यूंतम पेंशन, ट्रेड यूनियोनों की चुप्पी, कोट और जीत की राह पता नहीं. EPS 95 पेंशन राष्ट्रिय संघर्ष समिती रायपूर के अध्यक्ष अनिल कुमार नामदेव का पोस्ट सुरकियों में. सूचनाजी न्यूज, चक्तीसगड. करमचारी भविश्य निधी संगठनी PFO, Employees Provident Fund Organization, EPFO, के सदस्यों का दर्द छलक रहा है. करमचारी पेंशन योजना 1995, Employee Pension Scheme 1995, के तहत EPS 95 की नियोंतम पेंशन, EPS 95 मिनमम पेंशन, 7,500 रुपए की मांग है. इस पर पेंशनर्स लगातार सरकार पर दबाव बना रहे हैं, लेकिन मांग स्वीकार नहीं हो सकी है. इस पर EPS 95 पेंशन राष्ट्रिय संघर्ष समिती राइपुर के अध्यक्ष अनिल कुमार नामदेव का कहना है, कि अभी हम सभी चौराहे पर खड़े हैं. हमें मन्जिल तक ले जाने वाली राह कौन सी होगी? कोई बताने की स्थिती में नहीं है. अभी तक एक ट्रेड यूनियन और तीन सेवनिवरित संगठनो द्वारा मात्र एक-एक पत्र जारी कर लगता है, अपने कर्तवियों की इतिश्री कर ली है. आगे मसले को प्रबंधन से कैसे सुल्टाया जाए? शायद अपने सामर्थ्य में कोई कोई ना कोई कमियों के चलते आगे कदम नहीं बढ़ा पा रही है. समस्या केवल सेवनिवरित्तो की है. ऐसा सोच कर बीक NKS, FCSU जैसे ट्रेड यूनियन भी चुप्पी लगाए बैठी है. उनसे कोई सवाल पूछने वाला नहीं है, कि विनियम 82 के प्रावधान तो कार्यरत कर्मचारियों पर भी लागू है. ऐसा भी हो सकता है, वावाही तो FCIA C2 से जुड़े रहे पुष्पधरन कैपुली की हुनी है. कोट में वो जीत कर आए हैं, तो वहीं आगे भी सभी पर प्रावधान लागू करके दिखाएं. यहां श्रम संगठनों के नेताओं के एहम, इगो, को आपस में टकराते हुए हम साफ देख सकते हैं. इसका सबसे ज्यादा फाइदा प्रबंधन उठा रही की वाबजूत सर्वोच्च न्यायाले ने विनियम 82 सभी पर प्रभावशील होने की बात कह दी है, पर दावेदार की ही अपने हक हासिल करने की इक्षा शक्ती में कमी हो तो किसे पड़ी है, कि वो न्याय की बात करे. नामदेव जी का कहना है कि प्रबंधन के आला अधिकारियों से नेताओं के अलावा सेवनिवृत्तों की छोटे शिष्ट मंडल को भी रूब्रू होकर चर्चा करना जरूरी होगा, वरना आपकी मांग यूही ठंडे बस्ते में पड़ी रह जानी है. कोट जाने का विकल्प भी समय बाध्य है. कोट भी लंबे समय तक सोते रहने का आप से सबब पूछ सकती है. सब को मिलकर रास्ता खोजना होगा. पेंशनर्स सतीश प्रसाद ने कहा जिन है, जिस संगठन को इस मामले को प्रबंधन के साथ मिलकर निराकरण करना चाहिए था, वे चुप है. कारण तो मुझे पता नहीं, लेकिन अनुमान लगा सकता हूँ कि उनका उस मान्यता प्राप्त संगठन का अह किसी से टकरा रहा है. उन्हें पता है कि वे मान्यता प्राप्त है और प्रबंधन उन्हीं की सुनेगा. इसलिए वे नखरे दिखा रहे हैं और भुक्त भोगियों को सहना पड़ रहा है. गैर मान्यता प्राप्त संगठन कितना भी कसमकश क्यों न कर ले, फिलहाल कोई आशा की किरण दिख नहीं रही. बस सुलकते रहें. EPS 95 पेंशनर्स के लिए संसत का चौकाने वाला फैसला नियोंतम पेंशन में मिली बड़ी राहत. जाने इसका असर कैसे होगा? EPS 95 पेंशनर्स करमचारी पेंशन योजना में पेंशन भोगियों के संगठन EPS 95 राष्ट्रिय आंदोलन समिती NAC के द्वारा शुक्रवार के दिन सरकार की ओर से अधिक पेंशन की डिमांड करने पर विचार करने का आश्वासन पेश किया है. EPS Pension, Pension Fund के करीब 78 लाख पेंशन भोगी निवतम मासिक पेंशन बढ़ा कर 7,500 रुपए की डिमांड कर रहे हैं, चलिए जानते हैं, इसकी पूरी जानकारी. Employee Pension Scheme में अभी केवल 1,450 रुपए औसत पेंशन. जानकारी के अनुसार प्रतिनिधियों के साथ समीक्षा की गई एवां, राश्ट्रिय राजधानी में करमचारी Pension योजना के सदस्यों के साथ आयोजित विरोध प्रदर्शन के पश्चाथ संपन हुई देश की विभिनन स्थानों से सदस्यों द्वारा सरकार के विरोध डिमांड करी है इसके अलावा निकाय द्वारा बताया गया है कि तक्रीबन 36 लाग पेंशन भूगियों को हर महीने प्रती माह से भी कम पेंशन दी जा रही है बुजुर्ग दमपत्ती का जीवन्यापन भी मुश्किल समीक्षा के अनुसार समिती के अध्यक्ष अशोक रावत जी ने बताया है कि श्रम मंत्री मंसुख मांडविया द्वारा आश्वासन देते हुए सरकार की ओर से हमारी समस्या को समाधान प्राप्त करने के लिए गंभीर विचार उपलब्ध है उन्होंने आगे बताया है कि प्रधान मंत्री भी हमारी समस्याओं के समाधान के लिए प्रतिबध है एवं नियमित पेंशन फंड के तहट दीरगकालिक योगदान करने पर भी पेंशन भोगियों को बहुत ही कम पेंशन का लाभ दिया जा रहा है इसके पश्चात कर्मचारी पेंशन योजना में मौजूद पेंशन राशी के कारण बुजुर्ग दमपतियों का जीवन अपन करना मुश्किल हो चुका है संबंधित खबरे फ्री सिलाई मशीन योजना के लिए रजिस्ट्रेशन करने में देरी की तो छूट जाएगा मौका EPS 95 पेंशनर्स के लिए आई पॉजिटिव खबर संसद में कॉंग्रेस करेगी समर्थन आगे बताया है कि EPS 95 एन एसी ने नियूंतम पेंशन बढ़ा कर 7500 रुपए हर महीने डिमांड करी है इसके तहट पेंशन भोगी जीवन साथी के साथ महंगाई भत्ता एवं मुफ्त स्वास्थ सुविधाएं सम्मिलित करनी चाहिए जानकारी में आगे कॉंग्रेस और अन्य विपक्षी दलों के साथ संसर द्वारा संगठन के अनुसार सदस्यों से मुलाकात और भेंट करी और कर्मचारी पेंशन योजना में अधिक पेंशन की डिमांड को पूरा करने की समर्थन का आश्वासन दिया है Employee Pension Scheme के लिए 10 साल तक नौकरी करना जरूरी Employee Pension Scheme योजना का लाप केवल उन्ही को दिया जाता है जो EPFO subscribers है इसके अतिरिक्त EPFO के नियम के अनुसार कोई भी कर्मचारी जो EPFO में अंश्टान करता है उन्हें 10 वर्ष की सेवा पूर्ण करने के पश्चात 50 वर्ष की आयू से अधिक है तो पेंशन प्राप्त करने के ल लिए जमा की गई राशी को बीच में कभी भी प्राप्त किया जा सकता है